सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
दोस्तों, काफ़ी लोग कहते हैं कि हम कर्म भी करते हैं लेकिन उसके लिए फल नहीं मिल पाता, हम मेहनत करते हैं लेकिन हम उपाय नहीं कर सकते, या हम समय नहीं है, या हम व्यस्त हैं, या हम थक चुके हैं उपाय करके। तो अब ऐसा हम क्या, कुछ ऐसा हमें ऐसा बताओ कि बस हम वो करें और लाइफ में सुख शांति बनी रहे। तो देखो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों। मैं भी चाहता हूँ कि बहुत लिमिटेड रेमेडीज़ आपको दी जाएं, बहुत ही कम से कम आपको चीज़ें बताई जाएं कि किस प्रकार आप इसको ठीक कर सकते हो। तो मैं कुछ रेमेडीज़ आपको बताना चाहता हूँ सभी दर्शकों को कि आपकी कोई भी लगन हो, कोई भी स्थिति हो आपकी लाइफ के अंदर, आप इन उपायों को करोगे तो अब मैं आपसे पूरी श्योरिटी देता हूँ कि आपको इसके, आपको मन की शांति और कहीं ना कहीं लाइफ में जो वाइब्रेशन है, चाहे वो किसी भी रूप में है, बच्चे से लेके बूढ़ा कोई भी इस उपाय को अगर एक बार करेगा तो यकीन मानिए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट इसके मिलने शुरू हो जाएंगे। ये उपाय नहीं कहूँगा, एक प्रकार से एक तरीका है कि चीज़ों को हम प्रकृति को कितना हम दे सकते हैं, हम कितना प्रकृति के लिए कर सकते हैं। कोशिश आप करें कि एक नीम का पौधा आप लगाएं और उसको नियमित रूप से आप जल दें। वो पौधा जैसे जैसे वो बढ़ता जाएगा, उसकी मजबूत जो जड़ें हैं वो मजबूत होती जाएंगी। आपकी लाइफ के अंदर से जितना भी नेगेटिव विचार हैं वो ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे। प्रत्येक इतवार के दिन मूली लाएं, मूली रखें अपने घर में, और सोमवार के दिन दो मूली लाएं, इतवार के दिन अपने घर रखें जिस कमरे में आप सोते हैं, और सोमवार के दिन वो जाके मंदिर में किसी भी सेवादार को आप दान कर दें। ये दूसरा उपाय है। आप इसको करें और आप देखोगे कि लाइफ में एक स्टेबिलिटी आपको मिलनी शुरू हो गई है। जो भी अशांति है मन के अंदर वो ख़त्म होनी शुरू हो गई है, ऑटोमेटिक स्थितियां ठीक होनी शुरू हो गई हैं। तांबे के सिक्के ले लीजिए थोड़े से और किसी भी आप नदी में उसको जल प्रवाह कर सकते हैं किसी भी बुधवार के दिन। आप इन कुछ चीज़ों को आप करके देखो, कुछ समय के लिए आप करके देखो, आपका समय भी बचेगा, आपकी लाइफ में जो आपको जो प्रॉब्लम्स आपको फेस करने को मिल रही हैं किसी भी रूप में वो हो सकती है। अगर स्थितियां बहुत ज़्यादा ख़राब हैं तो उस पर कुंडली पे विचार किया जा सकता है, लेकिन अगर आपके पास सब कुछ है, स्थितियां उसके बाद फिर भी असामान्य सी चल रही हैं, लाइफ के अंदर प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो मेरा ये केवल ये कुछ चीज़ें हैं, इसको आप करके देखें, इसके बहुत अच्छे बेनिफिट्स आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। एक उपाय मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ और यकीन मानिए उसके बहुत अच्छे बेनिफिट्स लोग उठाते हैं।
वो है कि किसी भी मंगलवार के दिन इमरती लीजिए और वो इमरती आप जाके कौओं को खिलाएं, या मीठी रोटी घर पे बना लो और वो जाके आप कौओं को खिलाएं। प्रत्येक मंगलवार के दिन आप इसको करते चले जाओ, आपकी लाइफ के अंदर से आप देखोगे कि ऑटोमेटिक ही आपकी लाइफ ट्रैक पे आनी शुरू हो गई। जितना भी लाइफ में वाइब्रेशंस हैं वो अपने आप ट्रैक पे आना शुरू हो गया।